भारत में कुरोना वाइरस एक बार फिर तेजी से पाउं पसारता नज़र आ रहा है। इस बीच स्वास्त मंत्राले ने भी एक डराने वाली बात कही है। मंत्राले ने बताया कि देश के 18 राज्यों में कुरोना वायरस का एक नया double mutant variant मिला है हाला कि मंत्राले का ये भी कहना है कि अभी तक आंकडों से इस पष्ट नहीं है कि देश में कोरोना के बढ़ रहे संक्रमण और वाइरस के नए वेरियंट के बीच कोई संबंध भी है क्या कहते हैं रिपॉर्ट्स कोरोना के ये नया वेरियंट कई अन्य देशों में भी मिल चुका है दरसल पिछले कुछ समय से भारत समय दुनिया भर में इस संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं स्वास्त मंत्राले के मताबिक कोरोना के नए वेरियंट के अभी परियाप्त मामले नहीं मिले हैं ये वेरियंट शरीर के इम्यून सिस्टम यानि प्रतिरक्षा तंत्र से बच कर संक्रमण को बढ़ाता है कोरोना वाइरस का ये नया मियूटेशन करीब 15 से 20 पीस दी नमूनों में पाया गया है और ये चिंता का विशय है जो की पहले के वेरियंट से मेल नहीं खाता महराश्टर से मिले नमूनों के विशलेशन से पता चला है कि देसंबर 2020 के तुलना में कोरोना के नमूनों में E484Q और L452R मूटेशन के अंशों में बढ़ोत रही हुई है अंतराश्टर यात्रियों के देश आने पर और अन्य कोरोना मरीजों से लिए गए नमूनों की जिनोम सिक्वेंसिंग और इसके विशलेशन से पता चला है कि फिलहाल इस वेरियंट से संक्रमित लोगों की संख्या 10 है सरकार बार-बार कह रही है कि प्रतेई क्युक्ती कोरोना से बचने की नियमों का पालन करें इसकी अलावा सभी पात्र लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने की प्रफ़डिया तेज करने को कहा गया है वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़ कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें